Arth Parkash देखने तमाम भाई बहनों को डॉक्टर स्वास्थ्य शर्मा का नमस्कार। प्यारे भाई बहनों, जैसे आपको, आपको पता है कि पंचकुला के अंदर नगर निगम के चुनाव होने जा रहे हैं और इसके अलावा हरियाणा सरकार के तीन जगह पर चुनाव हो रहे हैं और आज हम हैं पंचकुला के अंदर और पंचकुला के वार्ड नंबर चार में और यहाँ पर कांग्रेस के उम्मीदवार श्रीमती प्रियंका जी हमारे बीच में मौजूद हैं। आइए हम उनसे बात करें कि पहले तो प्रियंका जी, सब आपका बहुत बहुत स्वागत।
धन्यवाद जी।
प्रियंका जी, सबसे पहले आप हमें ये बताइए कि अपनी पृष्ठभूमि के बारे में बताइए ताकि आवाम भी जानना चाहती है, क्योंकि आपका फर्स्ट टाइम इलेक्शन है, इसके बारे में बताइए।
जी, वैसे तो मैं पानीपत को बिलोंग करती हूँ और अब मेरी शादी जैसे यहाँ पंचकुला में हुई, मेरी शादी को अब आठ साल हो गए हैं और मेरा जो परिवार है वो तीसरी पीढ़ी है जो कांग्रेस के साथ जुड़ी हुई है। मेरे पेटर्नल होम होम में भी सभी कांग्रेसी हैं। मेरे दादाजी जो थे वो भी कांग्रेस के साथ थे। आप लगा लीजिए पारिवारिक ही हमारा कांग्रेस के साथ जुड़ा हुआ है। और मैं जो कंप्यूटर इंजीनियर हूँ वैसे, बट शुरू से ही जो एक एटीट्यूड या एप्टीट्यूड लगा लीजिए मुझमें था कि सोसाइटी के लिए या कुछ सर्व करके जाना है, मुझे एक इनबिल्ट जो होती है ना एक फीलिंग थी। इसी के लिए फिर मैंने बीटेक करने के बाद जॉब करने की बजाय मैंने सीधा ही यूपीएससी की प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी। चार अटेम्प्ट्स देने के बाद और इंटरव्यू फेस करने के बाद फिर मैंने किसी कारणवश नहीं हो पाया। उसके बाद मैंने कोचिंग इंस्टीट्यूट स्टार्ट कर लिया। अब मुझे लगा टाइम बिल्कुल सही है कि मैं जो मेरा एक सपना था कि मैं अपनी जो समाज को, अपने जो अपना ये अपनी सोसाइटी को है उसको सर्व करके जाऊं, तो इसलिए मैं अब इलेक्शनों में माध्यम से आप सबके बीच में आई हूं और अपनी सोसाइटी को कुछ कंट्रीब्यूट करके जाना चाहती हूँ।
प्रियंका जी, जैसे आप यहाँ पर खड़े हो, फर्स्ट इलेक्शन है आपका, और हम ये बताइए कि आपके एरिया है जो आपका, वहाँ पर आपकी प्राथमिकताएं क्या होंगी?
जी, हमारी जो एरिया है, हमारा जो वार्ड नंबर चार है, उसमें तीन सेक्टर आते हैं, आठ, नौ, दस। तीनों सेक्टर की अलग-अलग समस्याएं हैं। जो मुझे कॉमन समस्या लगी वो लगी आपकी अवेलेबिलिटी की, कि जो काउंसलर्स हैं या फिर कोई भी जो पब्लिक ऑफिस होल्डर्स हैं वो पब्लिक के लिए अवेलेबल ही नहीं होते। मतलब समस्या समाधान करना तो अलग बात है कि हमें उनके बीच में, हम जो समाज के जो हमारे जो ये जनता है वो हमें चुनती है, हम उनका प्रतिनिधि है एक तरह से, तो हमें उनके बीच में रह के काम करना है। तो मेरी जो प्राथमिकता रहेगी वो यही रहेगी कि लोगों के बीच में रह के लोगों से सलाह मशवरा करके फिर हमारी जो समस्याएं हैं उनका समाधान करें।
प्रियंका जी, ऐसे आ, आ, हमें सबको पता है कि कांग्रेस के अंदर कुछ यूथ को टिकट नहीं मिली, आप भी यूथ हो, तो आप हमें वो इंडिपेंडेंट कर रहे हैं, तो वो कह रहे हैं हमारी अनदेखी हो रही है। इसके बारे में बताइए कि टिकट वितरण के अंदर वाकई जो काम करने वाले थे उनकी अनदेखी हुई है।
नहीं जी, ऐसा नहीं होता। अब मैंने जैसे आपको बताया, मैंने चार अटेम्प्ट्स दिए, नहीं हुआ, तो मैं ये तो नहीं कह सकती कि मेरे साथ अन्याय हुआ, ऐसा नहीं होता। बहुत उम्मीदवार तो बहुत सारे होते हैं और सभी में प्रतिभा होती है। यूथ है, यूथ तो इतनी एनर्जी से भरा हुआ है कि वो कहीं भी उसको बस चैनलाइज करने की ज़रूरत है। तो ये थोड़ा उनके मिसअंडरस्टैंडिंग है, उन्हें गलतफहमी है, उनको भी मनाया जाएगा, अपने साथ लाया जाएगा। बट जी उम्मीदवार तो वही है कि एक ही हो सकता है, प्रतिनिधित्व तो एक ही कर सकता है। अब इसलिए इसमें कोई वैसे मैं आ, मतलब मिसअंडरस्टैंडिंग ही कह सकती हूँ ये उनकी।
प्रियंका जी, इसके बारे में आप बताइए, जैसे सभी आजकल कह रहे हैं, क्योंकि आप इलेक्शन का दौर के हर कैंडिडेट ये कहता है कि जीतने के बाद मेरी अवेलेबिलिटी होगी, आप भी कह रहे हो कि जीतने के बाद मेरी अवेलेबिलिटी होगी। अगर आप इलेक्शन जीत जाते हो तो आपने कोई प्लानिंग की है किस तरह से अवेलेबिलिटी होगी ताकि लोगों को भी पता चले?
जी, मैंने इसके लिए प्लानिंग ये कर रखी है कि हम हर महीने का एक दिन निर्धारित करेंगे हर सेक्टर के लिए, आठ, नौ, दस के लिए। हम उस दिन पे सभी जो हमारे सेक्टर के वासी हैं सबको पहले ही व्हाट्सएप मैसेज पे बता दिया जाएगा और वो दिन पक्का रहेगा कि जिसको जो समस्या है वो फलाना दिन इतने से इतने बजे से आके मुझसे मिले और मैं वहाँ पर बैठी रहूँगी। इसी के लिए हमने सोचा है कि हमारे पास कम्युनिटी सेंटर होना चाहिए ताकि हम अपने सेक्टरों की मीटिंग कर सकें। अब आठ में कम्युनिटी आठ में कम्युनिटी सेंटर नहीं है, तो मैं वही उसी पे जा रही थी कि आठ आठ में मैं चाहूँगी कि सबसे पहले हमारा कम्युनिटी सेंटर बने, क्योंकि कभी बारिश होती है, कभी ठंड होती है, तो मीटिंग के लिए हमारे पास एक प्रॉपर जगह होनी चाहिए जहाँ पर पूरे सेक्टरवासी आए, अपनी प्रॉब्लम दर्ज कराएँ और हमसे मिल सके, और जो सम, एक आपका निर्धारित समय होगा उस पर हम आपस में डिस्कशन कर सके।
कम्युनिटी सेंटर तो है आपके।
नौ में कम्युनिटी सेंटर बिल्कुल है, बट उसको भी थोड़ा मेंटेनेंस की ज़रूरत है। दस में जो कम्युनिटी सेंटर है उसकी हालत बहुत ही ख़राब है, उसे तो हमें पुनर्निर्माण कराने की ही ज़रूरत है। तो मेरा यही एजेंडा रहेगा कि हम दिन फिक्स करेंगे। इलेक्शन जीतते ही सबसे पहले मेरा काम यही रहेगा, व्हाट्सएप ग्रुप बनाना, उसके बाद एक दिन फिक्स करना कि ये पाँच सालों के लिए उस पर्टिकुलर दिन के लिए मैं वहाँ अवेलेबल होंगी और सबकी समस्याएं सुनूँगी।
अच्छा, अब जो मेन जो मैं आपसे मैं अहम सवाल कर रहा हूँ, जैसे आपने खुद कहा कि टिकट किसी को नहीं मिलती, एक ही कैंडिडेट होता है, और आपके एरिया में भी स्वाभाविक है कि जब आप कंपेनिंग के लिए जाते हो आपके भी कॉम्पिटिटर होंगे जो मांगते होंगे, तो क्या वो जो कांग्रेस के जो स्थानीय लीडर हैं आपके वार्ड के, क्या वो आपके साथ अंडरस्टैंडिंग करके चल रहे हैं?
बिल्कुल जी। बिल्कुल जी, यहाँ पर तो सभी लीडर्स जो हमारे बड़े-बड़े लीडर लीडर्स हैं हमें गाइड कर रहे हैं, हमारा मार्गदर्शन कर रहे हैं। हमारे सेक्टर आठ से संगीता गोयल जी हैं, नौ से हमारी जलमेघा दहिया जी हैं और दस में कक्कड़ जी हैं। ये सब हमें मतलब अपना बता रहे हैं कि किस रास्ते पे चलना है, कैसे अप्रोच करना है। कुछ हमारी विचारधारा है, कुछ उनकी गाइडेंस है, तो हम सब मिलजुल के चल रहे हैं और जो हमारा कैंपेन है वो बहुत अच्छा चल रहा है। सभी लोगों का हमें बहुत ज़्यादा प्यार और साथ मिल रहा है।
अब आप आपसे मैं अंत में वो सवाल करूंगा कि आप हमें ये बताएं कि आपके स- स- ए, वार्ड नंबर चार की जनता प्रियंका को वोट क्यों दे?
क्योंकि जी मैं उनके बीच में खड़ी रह के, उनके साथ खड़ी रह के अपने वार्ड की समस्याओं के लिए लड़ूंगी, ना कि कहीं पीछे कमरों में रह के और अनदेखी नहीं करूंगी। मैं आप सबके साथ रहूंगी और मैं आप सबके बीच में रह के सब कुछ करूंगी। इसलिए मेरी आपसे अपील है, आगामी 27 दिसंबर को पूर्ण बहुमत से हमें जिताएं।
तो भाइयों बहनों, आपने देखा कि इंडियन नेशनल कांग्रेस ने पंचकुला के अंदर किस तरह से यूथ जो लीडर हैं, जबकि ब- सुनने में भी आया था कि यूथों की यूथ की अनदेखी की है, लेकिन आपने देखा कि प्रियंका ने किस तरीके से अपनी पार्टी का पक्ष रखते हुए ये समझाया कि सीटें टोटली मेरिट पर मिली हैं और स्थानीय लीडर भी इनके साथ चले हैं।
धन्यवाद।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।